शक्ति सिंग गोहिल जी, अखिलेश प्रसाद सिंग जी, सुबोध कान सहाय जी, अजय कपूर जी, अनिल शर्मा जी, सुप्रिया स्रीनाते जी, जी, नरेंद्र शर्मा जी, मुन्ना त्यागी जी, हमारे कैंडिडेट्स परवेश मिश्रा जी, रजेश सिंग जी, जयेश मंगल सिंग जी, कॉंग्रेस पार्टी के, आरजेडी के, गडबंधन के सारे कार्यकरता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सबका यहां आज बहुत-बहुत स्वागत, और युवाओं का खासतोर से, इस मैदान में बहुत-बहुत स्वागत, नमसकार. कुछ साल पहले, प्रधान मंत्री यहां आये थे, याद है आपको, भाषन दियाता है, याद है आये थे हम, जैसे अब दो दिन में आने वाले हैं, उस टाइम आये थे, कहा था, गन्ने का इलाका है, चीने मिल, चालू करूंगा, और अगली बार वापस आऊंगा, तो आपके साथ, यहां की, चीनी चाए में मिला के पिऊंगा, याद है आपको, याद है न, चाए पी आपके साथ, चाए पी आपके साथ, न, पंजाब में दसेरह हुआ, पहले बार मैंने देखा, आम तोर से, दसेरह में, रावन, कुमकरन, और मैगनाच के, पुतले जलाई जाते हैं, पहले बार देखने को मिला, तिक पंजाब में दसेरह पर, नायंद्र मोदी जी, अम्भानी जी, और अदानी जी के पुतले जलाई जा रहे हैं, अजीब सी बात है, आम तोर से, दसेरह पर, रावन का पुतले जलाई जाता है, और 2020 में, पंजाब में, पुरे पंजाब में, दसेरह पर, रावन नहीं जलाई जा रहा है, नरेंद्र मोदी जी का, अम्भानी का और अदानी का पुतला जलाया जा रहा है, क्यों, कारण क्या है, आज हिंदुस्तान का किसान, पंजाब का किसान, नरेंद्र मोदी जी का पुतला क्यों जला रहा है, बड़ा सवाल है नरेंद्र मोदी देश के प्रधान मंत्री है और दुख की बात है कि दसेरे पर देश के प्रधान मंत्री का पुतला जलाय जा रहा है हशे की बात नहीं दुख की बात है कारण क्या है कारण यह है कि जो नितीज जी ने बिहार के साथ 2006 में किया वो आज नरेंद्र मोदी जी पंजाब, हर्याना और पूरे हिंदुस्तान के साथ कर रहे हैं देखिए भाई और बहनों शहर का सहरा गाउ होता है गाउ का सहरा किसान होता है और किसान का सहरा उसका खेत होता है खेत के बिना किसान के बिना शहर नहीं चल सकता यह हिंदुस्तान की सच्चाओ है और यह जो तीन कानून नरेंद्र मोदी लाए है जिसका पहले पाइलेट प्रोजेक्ट बिहार में किया गया था यह तीन कानून हिंदुस्तान के बिहार के किसान पर आक्रमन है आपके खेतों पर आक्रमन है बिहार में 2006 में मंडे के सिस्टम को नस्ट किया गया था MSP के सिस्टम को नस्ट किया गया था और आज गन्ना का किसान गयाओ का किसान दान का किसान समझता है कि उसे अपने माल के लिए सही दाम नहीं मिल सकता चाहे वो कुछ भी कर ले चाहे वो कुछ भी कर ले दिहार के किसान को अपनी महनत के लिए अपने खून पसीने के लिए सही दाम नहीं मिल सकता और इसलिए यह जो आज हुआ हैं इन सब को अपने प्यारे प्रदेश को छोड़ना पड़ा यह मुंबर जाते हैं बैंगलार जाते हैं बिल्ला जाते हैं यह खुशी से नहीं जाते हैं यह इसलिए जाते हैं क्योंकि बिहार को नश्ट कर दिया गया आप याद रखिये बिहार के जगे को समझे बिहार के शक्ति को समझे जब महात्म गांदी दुनिया के सबसे बड़ी शक्ति से लर्ने जा रहे थे सुपर पावर था इंग्लैंड उस समय का सुपर पावर था दुनिया का सबसे पावर्फुल देश था जब गांदी जी हिंदुस्तान की शक्ति का प्रयोग करना चाह रहे थे तो हर्याना नहीं गए वो केरल नहीं गए वो उत्तर प्रदेश नहीं गए वो चंपारन गए वो बिहार में गए यह उधर आए वो इधर आए क्योंकि उन्हें मालुम था वो हिंदुस्तान को समझते थे उन्हें मालुम था अगर हिंदुस्तान को खड़ा करना है अगर हिंदुस्तान को अंग्रेजों से लड़ना है तो लड़ाई बिहार से शुरू होगी चंपारन से शुरू होगी यह आपके जगह है, आज आप जाते हो, आपको बताए जाता है, बिहार के युवाओं को बताए जाता है, सपना देखो, अपनी जिन्दगी बनाओ, रोजगार ढूंडो, युवाओं पूछता है, सपना कहां बनाओ, रोजगार कहां मिलेगा, आपको जवाब मिलता है, बिहार में नहीं, तनाटक में, बैंगलोर में, दिल्ली में, पंजाब में, हर्याना में, मगर बिहार में नहीं, बिहार में आपको रोजगार नहीं मिल सकता, यह आपकी सच्चाई है, और यह आपके बहितनी, आप यह मत सोचिए, कि बिहार के किसान में कोई कमी है, बिहार के युवा में कोई कमी है, नहीं, कमी, नितीश जी में है कमी आपके चीफ मिनिस्टर में है कमी आपके प्रधान मंत्री में है वो आपको सच नहीं बताते एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक आपको जूट बताते हैं दो लाक युवाओं को नरेंद्र मोधी ने दो करोड युवाओं को, स्वरी दो करोड युवाओं को नरेंद्र मोधी ने हर साल रोजगार देने का वादा किया था क्या नाम है तुमारा? अप? दीपक गुपता को नरेंद्र मोधी जी ने नोक्री से निकाल के भगाया दीपक गुपता को दीपक गुपता बिहार के लिए काम करना चाहते है पहले क्या करते थे दीपक जी दिल्ली मेट्रो देखिए भाया मुझे बताओ बिहार मेट्रो में आपने क्यों नोक्री ढूंडी मेट्रो है ही नहीं दिल्ली मेट्रो में काम करते थे वहाँ से भगा दिया अच्छा आप जैसे लाखो बिहारीयों को भगाया आपने देखा होगा टीवी पे देखा होगा मजदूर आए हजारों किलोमेटर वापिस चले देखा आपने याद है अरे भाईया चुनाव का समय है याद रखना चाहिए आपको याद है आपको बिहार के लाकों मजदूर आए आपके जैसे पीने का पानी था बोजन था रेलवेट रेंट थे बस मिले नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया कहा पैदल भगाया पैदल भगाया मैं मजदूरों से बात कर रहा था लोकडाउन था करोना का समय था मैंने का नहीं मैं बिहार के मजदूरों से जाके मिलना चाहता हूँ मैं उत्तर परदेश के मजदूरों से मिलना चाहता हूँ मैं जाके बात की मैं बैठा सड़क पर बैठा आपने देखा होगा मैंने उनसे पूछा भई यह बताओ क्या हुआ मजदूर कहते हैं हमें एक बात समझ नहीं आई मैंने का क्या कहते हैं इस प्रधान मंत्री ने लॉकडाउन करना था तो ठीक है कर देता मगर इसने हमें दो तीन दिन क्यों नहीं दिये अगर हमें दो दिन दे देते लॉकडाउन हो जाता हम ट्रेन पकड़के बिहार आ जाते हम दस में बात के आ जाते उन्हें ने बुझ से पूछया राहूल जी आप एक सवाल का जवाब दीजिए नरेंद्र मोदी जी ने जब लॉकडाउन किया उन्होंने आठ बजे रात को जटके से क्यों किया बिना वर्निंग दिये क्यों किया मैं आपको जवाब देना चाहता हूँ लॉकडाउन का जवाब और नोट बंदी का जवाब एक ही है और आप अच्छी तरह सुनिये समझिये आठ बजे रात को नरेंद्र मोदी जी टीवी पे आते हैं कहते हैं काले धन के खिलाफ लड़ाई है नोट बंदी करनी है पाँच सो रुपय हजार रुपय का नोट रद करने जा रहे हैं करोना के समय नरेंद्र मोदी आते हैं शाम के समय कहते हैं बाइस दिन की लड़ाई है बाइस दिन में करोना को खतम कर देंगे लोकडाउन की ज़रूरत है क्यों नोट बंदी और लोकडाउन का एक ही लक्ष था जो हमारे छोटे किसान हैं जो मजदूर हैं जो छोटे बिजनेस चलाते हैं जो मिडल साइज बिजनेस चलाते हैं उनके धंदे को नश्ट करने का लक्ष था लोकडाउन ने आपके जेब में से पैसा निकाला अंभानी एदानी के जेब से नहीं वो आपको बैंक के सामने दिखे थे क्या जब आप सब लाइन में खड़े थे आपने उनको देखा बैंक के सामने आम जनता को आपने देखा किसान को मजदूर को आपने अपने जेब से पैसा निकाला बैंक में डाला नरेंद्र मोदी जी ने आपको कहा काले धन के खिलाफ लड़ाई और पिर सीधा आपका पैसा लेकर तीन लाग पचास हजार करोड रुपए हिंदुस्तान के सबसे अमीर उद्योग पतियों का कर्जा माग कर दिया आप देखते रह गए आपने कहा वही है तो काले धन के खिलाब लड़ाई थी काले धन वाले तो एसी में बैठे काले धन वालों ने बैंक से पिछे दर्वाजे से जाकर अपना पूरा पैसा बदल दिया और आपके लाखों करोड रुपए हैं आपके जेब से निकले सीधा उनके जेब में गए छोटे दुकांदार छोटे बिजनस वाले मिडल साइज बिजनस वाले सब नश्ट हो गए अब चलिए लॉकडाउन के समय चलते हैं लॉकडाउन में फिर से वोई किया लाकों करोड रुपए सबसे अमीर पांच-छे बिजनस वालों का कर्जा मात किया उनके टैक्स के छूट दे दी कांग्रेस पार्टी दिन बार चला रही थी कि भाईया पिसानों का करजा माफ करो चोटे व्यापानुयों की मदद करो small medium बिजनस वालों की मदद करो मोधी जी करते हैं नहीं मैं तो नहीं करो मैं क्यों करो और ये जो सारे दुकानदार थे छोटे middle size business वाले थे ये सब खतम हो गए नश्ट हो गए इनका धंदा खतम हो गया है ये जो है किसान जो है मज़दूर जो है छोटे दुकानदार small medium business वाले ये हिंदुस्तान की अद्दवस्ता चलाते है यह रोजगार दिलवाते है और इनके रीड की हड़ी नरहेंद्र मोदी ने तोर दी और बिहार में ये काम बहुत पहले शुरू हो गया था 2006 में जो आपकी रीड की हड़े थी जो आपके खेती का सिस्टम था MSP का सिस्टम था प्रोक्यर्मंट का सिस्टम था उसको खतम कर दिया तो आज ये आलत है कि बिहार को छोड़िये पूरे देश के युवाव को रोजगार नहीं मिल सकता नरहेंद्र मोदी जी कभी कहते हैं बाइस दिन की लड़ाई है कभी कहते हैं बहिया कोरोना है आया मोबाइल फोन की बत्ती जलाओ कभी कहते हैं ठाले पकड़ो ठाले बजाओ मगर जो हमारा किसान भूका प्यासा मर रहा है उसके बारे में हमारे प्रदान मंत्री एक शब्द क्यों नहीं कहते हैं जो यह लाकों होगा है जिनका भवेश्य उनके आखों के सामने खतम हो रहा है नश्ट हो रहा है उनकी बात की नहीं करते जो छोटे दुकांदार है जो छोटे बिजनस चलाते हैं उनके बात की नहीं करते क्योंकि नरेंद्र मोदी सिरफ हिंदुस्तान के सबसे अमीर पांच दस बड़े उद्योग पतियों का काम करते हैं मुझे काफी दुक हुआ दसेरे पर हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री के पुतले को पंजाब में जलाया जा रहा है मुझे अच्छा नहीं लगा दुक हुआ कि हमारे प्रधान मंत्री है उनका पुतला नए जलाना चाहिए मगर पंजाब का किसान जो है बिहार का किसान जो है पंजाब का युवा बिहार का युवा उत्तर प्रधेश का युवा उसके दिल में गुस्सा है कि हमारे प्रधान मंत्री दिन भर बिहार के चीफ मिनिस्टर के साथ भाशन देते हैं कभी चीनी की बात करेंगे कहेंगे मैं चीनी दूँगा फिर हम एक साथ चाए पिएंगे कभी दूसरे देशों के बात करेंगे मगर जो देश के सामने समझ्या है सबसे बड़ी समस्या रोजगार की समस्या उसके बारे में प्रदान मंत्री कुछ नहीं कहेंगे पहले कहते थे नितीज जी कहते थे अब प्रदान मंत्री अपने भाशन में नहीं कहते कि मैं दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा जानते हैं जूट बोला था बिहार के जनता बात समझ गई है अगर मैं बता रहा हूं गैरंटी दे के कह रहा हूं प्रधान मंत्री अगर आ गए और आज कह दिया कि दो करोड युवाओं को मैं रोजगार दूँगा शॉइद भी उनको भगा दे किया कि भईया आपने पहले जूट बोला था आपने दिया नहीं अब आप हमसे जूट मत बोलिए बिहार में गड़बंदन है हम आरजेडी के साथ बाकी पार्टियों के साथ लड़ रहे हैं और एक युवा नहता खरे है इजेश्मीन निया विजन देना चाहता है रोजगार की बात करता है और कॉंगरेस पार्टी एक साथ उनके साथ यह चुनाव लड़ दी कॉंगरेस पार्टी ने देश को डारेक्शन दिया है आपको याद होगा मन्रेगा हमने दिया बोजन का अधिकार हमने दिया किसानों का कर्जा माफ हमने किया हम देश को चलाना जानते हैं हम किसानों के साथ खड़ा होना जानते हैं हम युवाओं को रोजगार दिना जानते हैं मगर मगर एक कमी जरूर है हम में हम जूट बोलना नहीं जानते उनके सामने हम जूट बोलने में उनका मुकाबला नहीं कर सकते यह कमी है मैं स्टेज से मान लेता हूग यह कमान में तमे है तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आपने बनाया पकोड़ा है है अगली बार आएंगे पकोड़ा बना के बोदी जी को नितिश जी को थोड़े खिला देना तो तो देखिए मैं चाहता हूँ कि एक बार फर बिहार का युवा बिहार का किसान सिर्फ बिहार को रास्ता नहीं दिखा है मैं चाहता हूँ कि बिहार का युवा पुरे देश को रास्ता दिखा है और मैं वो दिन देखना चाहता हूँ जब बाकी प्रदेशों के युवा रोजगार ढूनने पटना है और यह हम कर सकते हैं मिलकर यह काम हम कर सकते हैं यह मैं चाहता हूँ सरकार बनेगी सब की सरकार होगी यह मैं ग्यारंटी आपको दे के कहना हूँ मैं ग्यारंटी दे रहा हूँ कि सरकार बनेगी तो सब की सरकार होगी हर जात की सरकार होगी हर धर्म की सरकार होगी हर डिस्केट की सरकार होगी हर भॉप की सरकार होगी और मिलकर एक साथ मिलकर बिहार हिंदुस्तान को विकास समझाएगा आप दूर-दूर से आए इतनी गर्मी में आपने मेरी बात सुनी इतना प्यार दिया दिल से आपको बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जोहन